और ये द्रिश इंडिया गेट से सुन्दर ज्ञाकिया निकलती हुई अब जो ज्ञाकी सलामी मंच के सामने आ रही है ये मर्यादा पुर्शोतम श्री राम की नगरी अयोध्या नगरी की है ये ज्ञाकी और अयोध्या नगरी का दीपोटसव दर्शाया गया है Guinness Book of World Records में यहाँ पर दीपोटसव लगाता 2017 से अब 2022 तक दीप प्रज्वलित रहते हैं श्रीतार हर साल मुझे एक दीप प्रज्वलित करके उस कीरतिमान का हिस्सा बनने का मौका मिला है गौरब और नाम दर्ज होता तो अच्छा होता गिनीज बुक में हर एक व्यक्ति का वहाँ पर हो जाता लेकिन देखिए दीपोटसव जिस तरीके से जो आखरी रिकॉर्ड उसने अपना ही तोड़ा वो 15 लाक दीपों का बनाया था लेकिन यहाँ पर राम दर्बार है सामने महर शिवालमी की आपको दिख रहे हैं और अयोध्या में जो राम मंदिर है वो इस साल के अंत तक लगवग इस हिसाब से पूर्ण हो जाएगा कि अगले वर्ष इस समय जब हम यहाँ पर गणतंत्र दिवस समारोह की कमेंटरी कर रहे होंगे तो वहाँ पर आम भत दर्शन के लिए वहाँ पर जा पाएंगे अभी भी जाते हैं लेकिन मंदिर में गर्ब ग्रे में राम लला की स्थापना हो जाएगी और इसलिए ये जो है ये बहुत बड़े परिवर्तन का साल भी होने वाला है दो हजार तेईस कर तव पत पर आप गड़तंत्र दिवस की परेड देख रहे हैं और अब किस तरह से पेट भरा जाए उस पर भी चर्चा हो जाए क्यूंकि ये है ये ये और ओफ दो मिलिट्स ये और ओफ दो मिलिट्स क्यों महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि यहां पर अब आप बात कर रहे हैं कि कोशण के लिए और किस चीज की आवशक्ता होगी भारत के लिए और विश्वभर के लिए यह भारत की पहल है अब देखिए पूरी दुनिया में फ्लाक सीड करके उसके सप्लिमेंट्स भी बेचे जाते हैं खाय जाते हैं हमारी पारंपरिक खुराक का हिस्सा इस तरह की चीजें रही है जिनका महत्म पूरी दुनिया समझ रही है और इसलिए भारत की पहल पर येर ओफ मिलिट्स कहकर ये मोटा अनाज जो कि आपके स्वास्ति के लिए बहुत जरूरी और बहुत अच्छा रहता है और इसलिए आपको वो ज्छाकी में जूमते हुए किसान भी दिख रहे हैं आपको एक इसका रासाइनिक कारण भी बता दें कि हमारे जो ग्यों का आटा बनता है उसमें ग्लूटन नाम की एक केमिकल होती है जो कि बहुत लोगों को सूट नहीं करता है मिलेट जो है वो ग्लूटन फ्री हुआ करते है और यह है जन जातिय कार्य मंत्राले की ज्छाकी और इसमें आप देख रहे हैं एकलव्य को अगर अरजुन का महत्व है तो एकलव्य का महत्व उतना ही या उससे कहीं अधिक है किस तरह एकलव्य ने धनुष बाण से रक्षा की अपनी अपने लोगों की पुरानी कहावद भी है समय साई की बात है समय होद बल्वान भिलन लूटे गोपिया वही अरजुन वही बाण और एकलव्य की अगर आप बात करें तो किस तरह से एकलव्य ने सशक्टी करण का उदाहरण दिया था वही बात है कि अगर आप गीता उपदेश सामने देख रहे हैं तो उसके पीछे की एक जहांकी में एक लव्य भी दिखा रहे है भारत की संस्कृती भारत की परंपरा ऐसी है जहां पर हर एक चीज हर एक व्यक्ति एहम है इसलिए देखिए कि जब भगवान शिव की भी बात आती है तो राम और रावन को वो दोनों की भक्ति को एक समान तौलते हैं और जब हमारे जन जाती है जो की भारती है इतिहास हमारी परंपरा को आज भी संजो कर अपना जीते हैं उनके जीवन से भी बहुत कुछ सीखने की बात आ जाती है और ये ग्रह मंत्राले का संकल्प है 75 वर्ष हो गए स्वतंत्रता को हम नशामुक्त भारत बनाएंगे आजादी के 75 साल में नकेवल बेजमेसाल है हमारा गरतंत्र लेकिन ये जो नार्कोटिक्स कंट्रो ब्यूरो की आप टीम देख रहे हैं ये उन्होंने आदर्श वक्ति क्या बनाया है अपना टूगेदर रीकें डूइट ग्रह मंत्री अमिट शाह इस जांकी को देखते हुए नशामुक्भारत इसका गाना बढ़ा अच्छा है गोरे विंगरत सुन्वाते हैं समावेश होत इसके जहांकी को आप देख रहे हैं जहां पर अलग-अलग forces की जो महिलाएं हैं वो आपको नज़र आ रही हैं चाहे BSFO, CRPFO, CISFO, CISF तो आप देखते हैं किस तरीके से airports पर beauty में लगी रहती हैं इसके साथ ही जो CRPF और BSF हैं ये combat role में भी लड़कियों का इस्तमाल करते ह जो नकसल प्रभावित इलाके होते हैं वहाँ पर चाहे BSF का बस्तलिया ब्रिगेड हो या CRPF है उसकी जो lady commandos हैं जिने हम queen cobras भी कोब्रा कमांडो के साथ साथ एक महिला दस्ता भी उसका तैयार किया गया है तो ये सब उस combat role में लगी रहती हैं